नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का UC LIVE के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है आशुतोष और आज मैं फिर से आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूं। जैसा कि आप सभी में से कुछ बच्चे मेरे को डिमांड कर रहे थे कि सर सिलॉग का चैप्टर करा दीजिए, सिलॉग का चैप्टर करवा दीजिए, तो मैं उनके लिए कुछ क्वेश्चन लेके आया हूं जो कि आपके सिलॉग सिलॉग के ऊपर है, जो कि ऑलरेडी एसएससी के सीजीएल के एग्ज़ाम में आए हुए हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चन 2020 की जितनी भी शिफ्ट हुई थी वहाँ पे आ चुके हैं। तो इन क्वेश्चनों को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें मैं सबसे पहले आपको थोड़ा सा बेसिक बताऊंगा, फिर इसके बाद टॉप 20 क्वेश्चन जो सिलॉग के हैं सारे के सारे क्वेश्चन हम यहाँ पे अटेम्प्ट करेंगे। तो साथ साथ में जिन बच्चों को आता है वो ज़रूर अटेम्प्ट कीजिए, जिनको नहीं आता वो यहाँ से सीखिए और बताइए उन्होंने इन 20 क्वेश्चनों में कितना स्कोर किया सीखने के बाद। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए जी, तो हमारे पास जो सिलॉग का क्वेश्चन होता है वो इस तरह से दिखता है, ठीक है। क्या बोला हुआ है, आपके पास एक स्टेटमेंट दे रखी है, ठीक है। यहाँ पे आपके पास स्टेटमेंट दे रखी हुई है, इसी स्टेटमेंट के ऊपर आपसे कंक्लूजन पूछेगा, ठीक है। अब कंक्लूजन हो सकता है एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, फिर उसके ऊपर आपसे चार या पांच ऑप्शन पूछेगा, आपको बताना है कौन सा फॉलो कर रहा है, कौन सा फॉलो नहीं कर रहा है। क्लियर है? तो अब इसको करते कैसे है, सबसे पहले कुछ चीज़ें बताऊंगा जो कि बिल्कुल ही बेसिक होती हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। जैसे मैंने बोला ऑल ए आर बी, ठीक है, ऑल ए आर बी, तो इसकी वेन डायग्राम कैसे बनेगी। तो सबसे पहले बात हुई ए की, तो ए आ गया मेरे पास यहाँ पे। दूसरी बात हुई बी की, तो बी आ गया यहाँ पे। ऑल ए आर बी, इसकी जो वेन डायग्राम बनेगी वो इस तरह से बनेगी, ठीक है। मैंने बोला सम ए आर बी, तो इसकी वेन डायग्राम पे कैसे बनेगी, तो सबसे पहले सम ए, तो ए की बनाई। अब यहाँ पे सम बोला है, सम का मतलब होता है सिर्फ कुछ हिस्सा ए का बी के साथ अटैच है, तो ये आ जाएगा सम ए आर बी, ठीक है। तो ये दो स्टेटमेंट हमने सीख ली। तीसरी होती है नो ए आर बी, कोई भी ए जो है वो बी से अटैच नहीं होगा, तो ये ए बना और ये बी बना और इनके बीच में कोई भी रिलेशन नहीं होगा, ये बोलना चाहता है ये। अब यहाँ पे मैंने एक स्टेटमेंट ये लिखी, दूसरी लिखी ये और तीसरी लिखी ये। अब इसी तीन स्टेटमेंट के ऊपर हमारे क्वेश्चन बनते हैं। अब यहाँ पे बताना चाहता हूँ, जो मैंने पहली दो स्टेटमेंट लिखी इनको हम बोलते हैं पॉजिटिव स्टेटमेंट। क्या बोलते हैं? Positive statement. और जो तीसरी थी वो थी मेरे पास नेगेटिव स्टेटमेंट। तीसरी कौन सी थी? ये, ये नो वाली क्या होती है? नेगेटिव स्टेटमेंट होती है। अब होता क्या है कि जब भी मेरे पास पॉजिटिव स्टेटमेंट दे रखी हो और उससे रिलेटेड अगर आपसे नो वाला क्वेश्चन पूछा हो तो वो कभी भी ट्रू नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि आपकी स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो आप नेगेटिव नहीं बता सकते, लेकिन नेगेटिव के केस में आप नेगेटिव को देख सकते हो। क्लियर है? उम्मीद करता हूँ इतना कंसेप्ट आपको समझ आया होगा। अब इसी कंसेप्ट के ऊपर हम क्वेश्चन करेंगे। आज मैं पूरा आपको ए टू जेड बता दूंगा कैसे क्वेश्चन करने हैं, कैसे नहीं करने हैं। तो एक बार मैं फिर से बता देता हूं क्या किया। सबसे पहले हमने सबसे पहले देखा ऑल ए आर बी, तो इसकी वेन डायग्राम बनी ऑल ए आर बी। दूसरा बना सम ए आर बी, तो सम ए आर बी बना इस तरह से। तीसरा बना नो ए आर बी, कोई भी ए बी नहीं है। तो ये तीन डायग्राम थी। मैंने बोला फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट जो है वो होती है मेरी पॉजिटिव स्टेटमेंट। कौन सी स्टेटमेंट होती है? पॉजिटिव। तीसरी जो होती है वो होती है नेगेटिव स्टेटमेंट। अगर मेरे पास पॉजिटिव स्टेटमेंट है तो मेरे जो कंक्लूजन होगी ऑलमोस्ट सारे के सारे क्या दे रखे होंगे, पॉजिटिव दे रखे होंगे। लेकिन अगर वहां पे नेगेटिव दे रखा है तो उसको मैं बोलूंगा वी कांट से दैट, मेरे को नहीं पता ये ट्रू होगा फॉल्स होगा, वी कांट से दैट। लेकिन अगर नेगेटिव है तो उसमें नेगेटिव वाला भी दिया होगा, वो हमारा ट्रू हो सकता है या नहीं भी हो सकता है। तो उम्मीद करता हूँ अभी तक आपको बेसिक समझ आया होगा। अगर समझ आया तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। चलते हैं अब क्वेश्चन किस तरह से अप्रोच करने हैं। चलिए जी, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जो पहली बार देख रहा है, जिनको दिक्कत आ रही है, एक बार इस चीज़ का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं एक एक क्वेश्चन आपको डिटेल में करवाऊंगा। चलिए अब हमारे पास जो क्वेश्चन दे रखा है, अभी सबसे पहले मैंने बोला ऑल पेंसिल आर इरेजर, जैसे ऑल ए आर बी था वैसे ही होगा क्या, ऑल पेंसिल आर इरेजर। तो इसकी वेन डायग्राम अभी सीखी हमने, बना ली। चलिए जी आगे बोला सम शार्पनर आर पेंसिल। अब करना क्या होता है, यहाँ पे इन चीजों को मर्ज करना होता है। जैसे शार्पनर और पेंसिल का रिलेशन का है, पेंसिल यहाँ पे है तो मतलब कुछ पेंसिल का हिस्सा शार्पनर के साथ आएगा, तो ये मेरा आ गया सम पेंसिल आर शार्पनर। ठीक है, ये दिख रहा है ये वाला हिस्सा इसके साथ अटैच हो गया। अब इसी के ऊपर जो कंक्लूजन है वो पूछा हुआ है, क्या बोला हुआ है, सम शार्पनर आर इरेजर। दिख रहा है आपको? बिल्कुल सर, ये शार्पनर वाला सर्कल इरेजर वाले सर्कल के साथ यहाँ पे मैच हो रहा है, तो ये तो बिल्कुल ट्रू हो गया। दूसरा देखो, all pencil are sharpener, all pencil, all pencil are sharpener आपको दिख रहा है, पेंसिल यहाँ पे, शार्पनर यहाँ पे, इनके बीच में सिर्फ सम वाला रिलेशन है, ऑल वाला नहीं है, तो ये वाला क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर होगा ओनली कंक्लूजन वन फॉलो करेगा। उम्मीद करता हूं आपको कंसेप्ट समझ आया होगा। धीरे धीरे सीखते जाइए, आपको ये सारे के सारे कंसेप्ट क्लियर होते जाएंगे। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, खुद भी ट्राई कीजिएगा और मेरा आंसर भी देखिएगा कैसे होगा। सबसे पहले मैं हिंदी वालों को बता देता हूँ क्या बोला है, all lemon are pulp All pulp are date, some dates are mangoes. तीन स्टेटमेंट दे रखी है, इनको बनाना है। सबसे पहले ऑल लेमन आर पल्प, अभी सीखा था ऐसे बनेगा, ठीक है। अब ऑल पल्प आर डेट कर दो इसके ऊपर, ऑल पल्प आर डेट। चलिए जी यहाँ पे आ गया डेट। आगे बोला सम डेट आर मैंगो, अब कुछ ही डेट मैंगो है तो इसके साथ कुछ डेट को मैंगो करवा देते हैं, ठीक है। चलिए जी ये तो बन गई हमारी वेन डायग्राम। अब पूछा है some lemon are mango, lemon और मैंगो में आपको डायरेक्ट रिलेशन दिख रहा है सम वाला, देखिए एक मिनट, ये रहा आपका लेमन, ये रहा मैंगो, इनमें सम का रिलेशन कहीं नहीं दिख रहा, मतलब फर्स्ट तो हो गया फॉल्स। सेकंड बोला some mango are pulp, some mango और पल्प के बीच में दिख रहा है कोई डायरेक्ट रिलेशन, मैंगो यहाँ पे पल्प यहाँ पे, ये भी हो गया फॉल्स। अब तीसरा लिख रहा है all lemon are date, all lemon are date, अगर ऑल लेमन आर पल्म है तो ऑल लेमन आर डेट क्या होगा, ट्रू होगा। आपको अगर इस तरह से दिख रहा है ऑल, जैसे मैंने बोला था ऑल ए आर बी और ऑल ए आर बी, अगर इसके ऊपर सी लिखा होता तो इसका क्या मतलब होता, ऑल ए आर सी क्या होता, ट्रू होता, बिल्कुल सही है ये। चलिए आगे बोला some mangoes are date, some mangoes are date, बिल्कुल सही यहाँ पे दिख रहा है, मतलब मेरा सेकंड और फोर्थ कंक्लूजन ट्रू हो चुका है, है ना, सॉरी थर्ड और फोर्थ कंक्लूजन ट्रू हो चुका है, यानी कि ऑप्शन नंबर वन मेरा क्या होगा, राइट आंसर होगा। यहाँ पे जो राइट आंसर आएगा वो कौन सा आएगा, ऑप्शन नंबर वन। उम्मीद करता हूँ आपने इसको कर लिया होगा और आपको कंसेप्ट समझ आ रहा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, साथ साथ में आप भी ट्राई कीजिए। सबसे पहला काम होता है वेन डायग्राम बनाने का, तो जैसे जैसे बता रहा हूँ वेन डायग्राम बनाइए, देखिए आपसे बन रही है नहीं बन रही, और फिर क्वेश्चन के जो लॉजिक बता रहा हूँ उनको सीखते चलिए। सबसे पहले बोला all tractor are car, some scooter are car, all scooter are cycle. ठीक है, ये जितने भी क्वेश्चन है सीजीएल, सीजीएल के 2020 के पीवाईक्यू हैं, ये सारे के सारे पीवाईक्यू हैं सीजीएल 2020 के। जितनी भी शिफ्ट हुई थी वहां से सारे के सारे सिलॉक के क्वेश्चन आज एक ही क्लास में हम खत्म कर देंगे। चलिए बोले ऑल ट्रैक्टर आर कार बना लेते हैं, all tractor are car, some scooter are car. चलिए जी आगे बोले ऑल स्कूटर आर साइकिल। अब यहाँ पे मेरे पास साइकिल है तो सी को मैं वाई, साइकिल को सी वाई लिख लेता हूँ, ठीक है। अब बोले all scooter are car, all scooter are car दिख रहा है कहीं पे, स्कूटर और कार के बीच में सम का रिलेशन है, ऑल का नहीं, ये तो हो जाएगा फॉल्स। आगे बोला some car are cycle, some car are cycle, बिल्कुल सही, कार और साइकिल वाला सर्कल यहाँ पे आपस में अटैच हो रहा है, ये बिल्कुल सही। आगे बोला some tractor are cycle, tractor यहाँ पे है, साइकिल यहाँ पे है, इनके बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं दिख रहा, तो ये क्या हो जाएगा फॉल्स। आगे बोला some tractor are scooter, some tractor यहाँ पे फिर स्कूटर यहाँ पे, ये भी कोई रिलेशन नहीं बन रहा। तो अगर आप देखो तो यहाँ पे आपका second option only conclusion to follow करेगा, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर टू। चलिए जी, उम्मीद करता हूं आपने इसको कर लिया होगा। अगर क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो लाइक बटन को दबा दीजिए। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन साथ साथ में ट्राई कीजिए, मैं पढ़ता हूँ क्या बोला है। All teacher are doctor, some professor are doctor, all professor are engineer. ठीक है, तो बनाते हैं इसकी डायग्राम, आप भी साथ साथ में बनाइए। क्या बोला है, ऑल टीचर आर डॉक्टर, सारे के सारे टीचर क्या है मेरे पास, डॉक्टर है। आगे बोला सम प्रोफेसर आर डॉक्टर, कुछ प्रोफेसर मेरे क्या होंगे, डॉक्टर होंगे, बना लेते हैं यहाँ पे सम प्रोफेसर आर डॉक्टर। आगे बोला ऑल प्रोफेसर आर इंजीनियर, सारे के सारे प्रोफेसर किसके अंदर आ जाएंगे, इंजीनियर के अंदर आ जाएंगे। तो वेन डायग्राम मेरे को लग रहा है आपने भी बना ली होगी। चलिए जी, अब बोले ऑल प्रोफेसर आर डॉक्टर, क्या सारे के सारे प्रोफेसर डॉक्टर दिख रहे हैं आपको? देखिए खुद, नहीं सर, डॉक्टर यहाँ पे है, प्रोफेसर यहाँ पे, इनके बीच में डायरेक्ट रिलेशन है, लेकिन सम वाला है, पूरा ऑल वाला नहीं है। सम प्रोफेसर आर डॉक्टर है, यहाँ पे देखो सम प्रोफेसर आर डॉक्टर है, ऑल प्रोफेसर आर डॉक्टर नहीं है। चलिए आगे बोला some doctor are engineer, engineer यहाँ पे, डॉक्टर यहाँ पे, बिल्कुल सही, इंजीनियर और डॉक्टर आपस में यहाँ पे मिल रहे हैं, सेकंड फॉलो। थर्ड देखो some teacher are engineer, teacher यहाँ पे, इंजीनियर यहाँ पे, इनके बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है, फॉल्स। नेक्स्ट बोला some teacher are professor, teacher और प्रोफेसर के बीच में भी कोई रिलेशन नहीं है, टीचर यहाँ पे, प्रोफेसर यहाँ पे कोई रिलेशन नहीं है, इसका भी क्या हो जाएगा, option number second right answer होगा, only conclusion second, only second follows. Clear है? तो उम्मीद कर रहा हूं आपको ये कंसेप्ट समझ आ रहा होगा। क्यों सीजीएल में कोई भी शिफ्ट उठा लो, एक क्वेश्चन यहां से आया ही आया है। कोई भी पेपर आप प्रीवियस ईयर देख लो, आपको यहाँ से एक क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। तो इस बार भी आपको एक क्वेश्चन मिलेगा और सीधे दो नंबर की गेम है, तो इस क्वेश्चन को जरूर करके जाइए, स्किप मत कीजिए। आप यहाँ से सीख सकते हैं, अच्छे से बता रहा हूँ तो एक बार सीख लीजिए, इसमें आप कभी भी गलती नहीं करोगे। चलिए अब आ जाते हैं, थोड़ा सा क्वेश्चन में आ जाती है नेगेटिव स्टेटमेंट। देखो जी, ये दो पॉजिटिव स्टेटमेंट और ये आ गई मेरे पास नेगेटिव स्टेटमेंट। करते हैं अब इसको चेक, क्या बोला है, ऑल मिनिस्टर आर पॉलिटिशियन, सारे के सारे मिनिस्टर क्या हैं, पॉलिटिशियन है, जी है। आगे बोला है ऑल पायलट आर मिनिस्टर, अच्छा पहले पायलट आएगा तो मैं इसको इरेज करके दोबारा बना देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले बोला ऑल पायलट, तो मैं लिख लेता हूँ ऑल पायलट आर मिनिस्टर और ऑल मिनिस्टर आर पॉलिटिशियन, ठीक है, तो यहाँ पे आ गया पॉलिटिशियन। अब बोला नो इंजीनियर इज पॉलिटिशियन, कोई भी इंजीनियर पॉलिटिशियन नहीं है। मतलब इसका क्या मतलब हुआ, सबसे पहले तो इसका मतलब सीखना पड़ेगा, नेगेटिव स्टेटमेंट का मतलब सीखना पड़ेगा कि जो पॉलिटिशियन है और इंजीनियर है ये आपस में कभी भी एक दूसरे के साथ नहीं मिल सकते। इंजीनियर इस सर्कल के अंदर नहीं जा सकता और पॉलिटिशियन इस सर्कल के अंदर नहीं जा सकता। तो कंडीशन देखते हैं अब क्या बोला हुआ है, सब मिनिस्टर आर पायलट। देखो जी मिनिस्टर यहाँ पे है और पायलट कौन सा है, हाँ, एक मिनट, हाँ सब मिनिस्टर आर पायलट, बिल्कुल कहाँ गया पायलट कौन सा है, तो पायलट अंदर है ना, हाँ, तो अगर मैं देखूं तो मिनिस्टर और पायलट वाला रिलेशन बिल्कुल ट्रू है। आगे देखो, नो इंजीनियर इज मिनिस्टर। अब मैंने क्या बोला था, इंजीनियर इसके अंदर आ ही नहीं सकता, जब इसके अंदर नहीं आ सकता तो मिनिस्टर के साथ भी कैसे जुड़ेगा। अब यहाँ पे हम नेगेटिव स्टेटमेंट को चेक कर रहे हैं तो ये वाली क्या हो जाती है, ट्रू हो जाती है। चलिए जी, आगे बोला नो इंजीनियर इज पायलट, अगर इंजीनियर इसके अंदर ही नहीं आ सकता तो इसके अंदर कैसे जाएगा, तो ये भी ट्रू होगी। मतलब यहाँ पे मैं देखूं तो मेरा क्या आ जाएगा, ऑल द कंक्लूजन फॉलो, सारे के सारे कंक्लूजन यहाँ पे फॉलो कर रहे हैं। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। उम्मीद करता हूं आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा, नेगेटिव स्टेटमेंट कैसे चेक करते हैं। अगर नहीं आया तो अगला क्वेश्चन जरूर देखिए, वहां पे आपको जरूर समझ आएगा। लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से है मेरे पास, no door is window, no rack is door, all cupboard are windows. चलिए जी देखते हैं कैसे बनाते हैं। सबसे पहले बोला है नो डोर इज, एक मिनट तो इरेज कर देता हूँ, आप भी इसको साथ साथ में ट्राई कीजिए। क्या बोला है, कोई भी डोर जो है वो विंडो नहीं है। चलिए जी बिल्कुल सही बात है, कोई भी डोर विंडो के अंदर नहीं जाएगा। आगे बोला कोई भी रैक डोर नहीं है, रैक इसके अंदर नहीं जाएगा। चलिए आगे बोला ऑल कप बोर्ड आर विंडो, सारे के सारे कप बोर्ड क्या है, विंडो है। तो मतलब यहाँ पे मैं इसको इरेज करके पहले सी अंदर लिख लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कप बोर्ड और फिर इसके ऊपर आ जाएगा विंडो। तो यहाँ पे आ गया कप बोर्ड और इसके ऊपर आ गया विंडो, ठीक है। चलिए अब बोला है some cupboard are rack, cupboard यहाँ पे है, रैक आपका कहाँ पे है। देखो जी रैक और कप बोर्ड के बीच में डायरेक्ट रिलेशन कोई नहीं दिख रहा, तो ये वाला तो हो जाएगा फॉल्स, मैं नहीं बता सकता। नेक्स्ट बोला no cupboard is, no cupboard is door. अब जब हमारा डोर इसी के अंदर नहीं आ सकता तो कप बोर्ड के अंदर कैसे आएगा, नहीं आएगा सर, ये तो हो जाएगा ट्रू, बिल्कुल ट्रू। आगे बोला नो रैक इज विंडो। अब ये बात आ जाती है सबसे इंपॉर्टेंट, नेगेटिव में हम सिर्फ उसी कंक्लूजन को देख सकते हैं जो हमें डायरेक्ट दिख रहा है, ठीक है। नेगेटिव में हम उसी कंक्लूजन को देख सकते हैं जो डायरेक्ट दिख रहा है, जैसे यहाँ पे दिख रहा है और यहाँ पे दिख रहा है। अब रैक और विंडो का कोई कंक्लूजन नहीं दिख रहा है डायरेक्ट, तो इसको बोलेंगे हम फॉल्स, हमें नहीं पता। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, option number one, only conclusion to follow, option number one. उम्मीद करता हूं आपको कंसेप्ट समझ आ रहा होगा। अगर समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए जी ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्राई कीजिए आप, देखते हैं कितने बच्चे करते हैं। क्या बोला है, और no introvert is an extrovert, all extrovert are ambivert, ठीक है। बनाते हैं इसकी पहले वेन डायग्राम। सबसे पहले आ जाएगा इंट्रोवर्ट, इंट्रो लिख लेते हैं। कोई भी इंट्रो जो है एक्सो के अंदर नहीं जाएगा, मतलब इन दोनों के बीच में कभी भी कोई रिलेशन नहीं होगा। आगे बोला है ऑल एक्सो आर एमीवर्ट, इसके ऊपर क्या आ जाएगा, एमी आ जाएगा, मतलब ये वाला आ जाएगा। चलिए जी, ये इसके साथ नहीं जाएगा, ठीक है, ये वाला रिलेशन इसके साथ नहीं जाएगा। चलो जी <clears throat> अब देखते हैं कंक्लूजन क्या बोला है। No introvert is ambivert, introvert और एमीवर्ट, ठीक है, इन I N और ए का रिलेशन। अब मेरे को पता है I N इसके अंदर नहीं जा सकता, ठीक है, I N जो है ई एन टी के साथ रिलेशन नहीं बना सकता, लेकिन I N A के साथ रिलेशन बना रहा है नहीं बना रहा है ये हमें नहीं पता, तो इसके लिए हम बोलेंगे वी कांट से दैट। जब कांट से दैट आ जाएगा मतलब फॉल्स, ठीक है। आगे बोला है नो ए इज आई, कोई भी ए जो है वो आई नहीं है। फिर से वही बात, जब इसके बारे में रिलेशन ही नहीं पता ए और आई के बारे में, तो नो वाली कंडीशन कैसे बता दूं, ये भी क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। आगे बोला सम ए आर ई, तो सम ए आर ई देखते हैं, बिल्कुल सही, बिल्कुल ट्रू है। एक बात याद रखिएगा, ऑल ए आर बी जब भी इस तरह की स्टेटमेंट दी होती है और जब भी हम बी से ए की तरफ देखते हैं, मतलब सम बी आर ए, तो ये वाली स्टेटमेंट हमारी क्या होती है, ट्रू होती है। तो वही ट्रू देख रहा हूं मैं यहाँ से, ए के सम ए आर बी बिल्कुल सही, सम ए आर ई बिल्कुल ट्रू है। आगे बोले all A R E, all A R E कैसे हो सकता है, बिल्कुल नहीं हो सकता, जब सम है तो ऑल नहीं हो सकता, मतलब इसमें हमारा ओनली कंक्लूजन थर्ड फॉलो करेगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये वाला क्वेश्चन आपको समझ आया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपने ये क्वेश्चन समझ लिया तो आपका सिलोग चैप्टर आपको समझ आ चुका है। चलिए जी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन इजी है, करिए ट्राई आप भी साथ साथ में। क्या बोला है, ऑल फैन आर हीटर। सबसे पहले बात करते हैं ऑल फैन आर हीटर, ठीक है जी। आगे बोला सम कूलर आर फैन, अब कूलर का रिलेशन फैन के साथ है तो बना दो यहाँ पे सम कूलर आर फैन, ठीक है। आगे बोला ऑल प्यूरिफायर आर कूलर, मतलब सारे प्यूरिफायर आर कूलर, तो ये ऐसे बनेगा ऑल प्यूरिफायर आर कूलर। तो मैं इसको यहाँ पे पहले पी कर देता हूँ और फिर इसको ऊपर से अटैच कर देता हूँ सी के साथ, ठीक है जी। चलिए अब यहाँ पे हमारी वेन डायग्राम बन चुकी है। अब देखते हैं इसके सोल्यूशन। सबसे पहले बोला all purifier are heater, all purifier are heater दिख रहा है क्या पूरे पूरे प्यूरिफायर हीटर? बिल्कुल नहीं, ये तो सम वाली कंडीशन दिख रही है, ऑल वाली तो नहीं दिख रही है, ये तो हो जाएगा फॉल्स। आगे बोला some purifier are heater, some purifier are heater, अभी बोला सम प्यूरिफायर और हीटर बिल्कुल ट्रू। आगे बोला some hectare heater are cooler, some heater are cooler, बिल्कुल सही, हीटर और कूलर यहाँ पे हमारे को दिख रहे हैं, बिल्कुल true. All cooler are heater, क्या ऑल कूलर आर हीटर है? अभी हमने सम देखा तो ऑल कैसे देखेंगे, ये तो हो जाएगा फॉल्स। यानी कि यहाँ पे अगर मैं देखूं तो ओनली सेकंड और थर्ड कंक्लूजन मेरा फॉलो करता है। यहाँ पे मेरा जो कंक्लूजन फॉलो कर रहा है वो कर रहा है only second and third. Clear है? तो यहाँ पे शायद कोई ऑप्शन मिस होगी, एक मिनट देख लेते हैं। और some purifier are heater, some purifier are heater का क्या, प्यूरिफायर आर हीटर, ठीक है, ये प्यूरिफायर हीटर ये तो मिल रहा है आपस में। Some heater are cooler, some heater are cooler, ठीक है, ठीक है। तो हमारा सेकंड और थर्ड इसका राइट आंसर होगा। तो यहाँ पे हो सकता है ऑप्शन गलत होगी हो। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाती है एक बहुत अच्छी चीज। यहाँ पे आपको एक चीज दिख रही होगी हंड्रेड परसेंट। अब हंड्रेड परसेंट का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है ऑल, ठीक है। हंड्रेड परसेंट मतलब हंड्रेड परसेंट क्या होता है किसी चीज का ऑल, ऑल ही, ऑल को ही हम क्या बोलते हैं, हंड्रेड परसेंट बोलते हैं। अब एग्जामिनर के ऊपर है, वो आपको हंड्रेड परसेंट दे देता है तो आपने समझ आना वो सारे के सारे की बात कर रहा है। लेकिन अगर आपको हंड्रेड परसेंट से नीचे फिफ्टी परसेंट, सिक्सटी परसेंट या फिर सेवेंटी परसेंट कितने भी कम आती है वैल्यू, तो इस सब का मतलब क्या होता है, सम। इस चीज का मतलब होता है सम। तो ये चीज आपने नोट कर लेनी है कि अगर आपको दे रखा है ऑल, तो ऑल का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट। अगर हंड्रेड परसेंट से नाइन्टी परसेंट या नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन परसेंट भी आ जाता है तो ये चीज भी क्या होगी, सम होगी। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं आपको ये वाला पहला डिफरेंस समझ आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट। अब बोला क्या है उसको बनाते हैं। बोला ऑल लॉकेट आर चेन, सारे के सारे लॉकेट क्या हैं, चेन हैं, ठीक है जी। आगे बोला hundred percent medal are locket. चलिए जी, तो इसको उल्टा करके बनाना पड़ेगा, तो इसको कर देता हूँ मैं इरेज, फिर बनाता हूँ, ठीक है। जैसे जैसे आप सीखते जाओगे आपको ये चीज़ पता चलती जाएगी कौन सी कंडीशन अंदर लिखनी है। हंड्रेड परसेंट मतलब ऑल मेडल आर चेन, क्या हो गया इसका मतलब, ऑल मेडल आर लॉकेट, तो इसका क्या मतलब हो गया, ऑल मेडल आर लॉकेट। तो मैं लिख लेता हूँ ऑल मेडल आर लॉकेट। अब बोला ऑल लॉकेट आर चेन, सारे के सारे लॉकेट क्या हो गए, चेन हो गए, ठीक है जी। Some rings are chain, some rings are chain. ये हमारे पास पूरा का पूरा वेन डायग्राम बन चुका है इसका। चलिए अब देखते हैं इसका कंक्लूजन क्या बोला हुआ है। सबसे पहले बोला all chain are medal, all chain are medal. अभी बताया था, अभी आपको इससे पहले मैं ये चीज बता सकता था कि अन, बाहर से अंदर की तरफ सिर्फ सम वाली कंडीशन ट्रू होती है, सम बी आर ए। तो ये वाली कंडीशन कैसे ट्रू होगी, ये ऐसे को ट्रू नहीं हो सकता, तो ये क्या हो जाएगा, all chain are medal false होगा। आगे बोला all medal being rings is possibility. अब यहाँ पे एक चीज आ चुकी है पॉसिबिलिटी, क्या आ चुकी है, पॉसिबिलिटी। अब मेरे को मेडल और रिंग के बीच में कोई रिलेशन नहीं पता, कोई रिलेशन नहीं पता, लेकिन स्टेटमेंट क्या है, पॉजिटिव है, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी क्या करेगी, हंड्रेड परसेंट ट्रू होगी। हो सकता है, हो स, होने को क्या है, हो सकता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। तो अगर आप यहाँ पे देखो तो इसका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलो। उम्मीद करता हूं आपको ये चीज़ भी समझ आई होगी कि पॉसिबिलिटी कहाँ लगी, जहां पे हमने देखा रिलेशन नहीं था पता और दोनों चीज़ें क्या थी, पॉजिटिव में थी। तो अगर पॉजिटिव में तो हम रिलेशन नहीं पता तो हम इसको बोल सकते हैं ये हो सकता है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, आप इसको ट्राई कीजिए, देखते हैं क्या बोला है। बोला some mats are carpet, some carpets are blanket, no blanket is quilted. ठीक है, तो इसको बनाते हैं। सबसे पहले बोला है सम मैट आर कारपेट, ठीक है जी बना गया। Some carpet are blanket, some carpet are blanket. आगे बोला है नो ब्लैंकेट इज क्यू, ठीक है, नो ब्लैंकेट इज क्यू, मतलब कोई भी ब्लैंकेट का रिलेशन क्यू के साथ नहीं होगा। ठीक है, अगर आपको क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं, वीडियो अच्छी लग रही है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। ये चीज़ मेरे लिए मोटिवेशन का काम करती है। मैं आपके लिए टारगेट लेके आया हूँ कि आपको इस बार टारगेट से एसएससी का जो एसएससी की जो भी नोटिफिकेशन आई है उसमें आपको करवा के ही छोड़ेंगे। तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, इन सीरीज़ों को एंड तक ज़रूर देखा कीजिए और अपना यहाँ पे स्कोर भी मुझे बताता बताते रह दीजिएगा। चलिए जी, अब क्या बोला हुआ है, no Q is carpet. Q का रिलेशन हमें सिर्फ बी के साथ पता है कि कोई भी बी क्यू के साथ नहीं जाएगा, लेकिन क्यू का रिलेशन सी के साथ नहीं पता, इसका और इसका रिलेशन मुझे नहीं पता, तो मैं कैसे बोल सकता हूँ ये ट्रू होगा? तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। इसको मैं बोलूँगा वी कांट से दैट. ठीक है, अगला बोला no blanket is mat. Blanket कहाँ, यहाँ पे और मैट, इनके बीच में भी कोई रिलेशन नहीं दिख रहा और दोनों है भी क्या पॉजिटिव वाली चीज़, तो यहाँ पे मैं बोलूँगा फिर से नहीं बता सकता। चलिए जी आगे बोला है some carpet are mat, some carpet are mat, बिल्कुल सामने दिख रहा है, यानी कि ये चीज़ तो मेरे को दिख रही है। तो अगर आप यहाँ पे देखो तो मेरे को सिर्फ एक ही कंक्लूजन दिखा, वो कौन सा दिखा, ओनली कंक्लूजन थ्री। तो यानी कि ऑप्शन नंबर टू इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। Option number two is the right answer. Clear है? सारे के सारे सीजीएल लेवल के क्वेश्चन है, सीजीएल में आ चुके हैं, मैंने कोई भी क्वेश्चन अपनी तरफ से नहीं लेके आया हूँ, सीजीएल के प्रीवियस ईयर के सारे के सारे क्वेश्चन हैं, इनको जरूर ट्राई कीजिएगा। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, चलिए जी इसको भी करते हैं। क्या बोला है, all dustbin are plastic items, no plastic item is stone, all wood are stone. ठीक है जी, चलिए क्या बोला है, all dustbin are plastic item, ये सारे के सारे क्या हैं, प्लास्टिक आइटम है, कोई भी प्लास्टिक आइटम स्टोन नहीं है, मतलब इसका रिलेशन हमें दे रखा है कि स्टोन के पास जाएगी नहीं, कहाँ नहीं जाएगी ये, स्टोन के पास नहीं जाएगी। आगे बोलो ऑल वुड आर स्टोन, मतलब वुड पहले आएगा फिर आएगा स्टोन, मतलब इसके अंदर आ जाएगा मेरा वुड, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ वुड। ठीक है जी, अब बोला नो डस्टबिन इज वुड। अब यहाँ पे देखो अगर पी इसके अंदर नहीं जाएगा है ना, P अगर इसके अंदर नहीं जाएगा तो आ, हाँ, तो D और W के बीच, अच्छा D और W के बीच में डायरेक्ट रिलेशन तो हमें पता ही नहीं, तो हम सीधे बोल देंगे वी कांट से दैट, ठीक है, नहीं दिख रहा सामने। चलो जी आगे बोला no plastic item is wood, P जब इसके अंदर ही नहीं आएगा तो वुड के अंदर भी कैसे आएगा, तो ये बिल्कुल ट्रू हो चुका है, सेकंड वाला मेरा बिल्कुल ट्रू हो चुका है। आगे बोला some wood may be dustbin, some wood may be dustbin हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं देखूं तो यहाँ पे मेरे पास एक पॉसिबिलिटी बन रही है, सम क्या था, वुड्स में बी डस्टबिन, ठीक है, एक मिनट, सम वुड्स में बी डस्टबिन, ठीक है, नो वुड, एक मिनट मैं इसको ढंग से बनाता हूँ, मेरे को कुछ कंफ्यूजन हो रहा है इसमें। क्या बोला है, ऑल डस्टबिन आर प्लास्टिक, सारे के डस्टबिन क्या है, plastic, no plastic item is stone, ठीक है, all wood are stone, all wood are stone. एक मिनट इसको इरेज करके दोबारा बनाता हूँ। All dustbin is plastic, no plastic stone और ऑल वुड आर स्टोन, मतलब हाँ जी ये देखिए अब यहाँ पे आ जाते हैं। क्या बोला है, सबसे पहले no dustbin is wood, dustbin wood के अंदर नहीं जा सकता, नहीं जा सकता, ये तो हो जाएगा हमारा ट्रू हो जाएगा। आगे बोला no plastic item is wood, कोई भी प्लास्टिक का आइटम इसके अंदर नहीं जा सकती, नहीं जा सकती। अब बोला सम वुड में बी डस्टबिन, कुछ वुड क्या है डस्टबिन हो सकते हैं। अब वुड और डस्टबिन के बीच में वैसे तो मेरे को डायरेक्ट रिलेशन नहीं पता है, तो मैं बोल सकता हूँ एक पॉसिबिलिटी है, तो ये भी क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो मेरा आंसर आ सकता है ऑल कंक्लूजन फॉलो, सारे के सारे कंक्लूजन यहाँ पे फॉलो हो सकते हैं। क्लियर है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे some bowls are cup, all cups are glasses, some glasses are plate, some all plate are utensil. तो मैं बनाता हूँ, आप भी इसको बनाइए, सम को बनाइए आप भी साथ साथ में, देखते हैं बनता है कि नहीं बनता। यहाँ पे बोला है सम बाउल्स आर कप्स, ठीक है, ऑल कप्स आर ग्लासेस, सारे के सारे कप्स क्या हैं, ग्लासेस हैं। सम ग्लासेस आर प्लेट्स, ठीक है, ऑल प्लेट्स आर यूटेंशियल, ठीक है। ये हमारे पास पूरा का पूरा वेन डायग्राम इसका बन चुका है। चलिए तो अब पूछा गया all bowl can not be utensil. अब यहाँ पे जो can not है ये क्या आ गई, नेगेटिव स्टेटमेंट आ गई। क्या आ गई, नेगेटिव स्टेटमेंट आ गई। मैंने बोला था जब भी मेरे पास पॉजिटिव दे रखा होगा और नेगेटिव कंक्लूजन पूछा होगा, मैं सीधे बोल दूंगा मेरे को नहीं पता इसका answer, we can't say that, ठीक है। अगला देखो तो आगे बोला all glasses can not be utensil, ये भी कैन नॉट से दैट. तो अगर आप दोनों को नहीं बता सकते तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा neither conclusion one nor two follow. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number two, neither conclusion one nor two follow. क्या देखा कि हमने देखा जो हमारे पास स्टेटमेंट थी वो कैसी थी।
जो स्टेटमेंट थी वो थी पॉजिटिव और कंक्लूजन इन्होंने पूछ ली है नेगेटिव। अब पॉजिटिव स्टेटमेंट के हिसाब से मैं नेगेटिव तो बता ही नहीं सकता, मैं क्या बोलूंगा वी कांट से दैट। तो यहाँ पे मैंने बोल दिया वी कांट से दैट। कैसे पता चला नेगेटिव है, कैन नॉट लिखा हुआ है, यहाँ पे भी क्या लिखा हुआ है, कैन नॉट। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा neither one neither two follow. उम्मीद करता हूँ ये वाली चीज आपको समझ आई होगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक करते जाइए, सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ और कमेंट कीजिएगा। चलिए जी, आगे बोला all camel are bat, no bat is parrot, some camel are lion. तो बना लेते हैं। सबसे पहले बोला all camel are bat, no bat is parrot, some camel are lion, some camel are lion. ठीक है जी। अब बोला some bat are lion, some bat are lion, बिल्कुल सही दिख रहे हैं आपको कि नहीं दिख रहे? अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, सम बैट आर लॉइन, बिल्कुल ट्रू। दूसरा बोला नो पैरेट इज कैमल, एक मिनट यहाँ पे क्या बोला था, हाँ, इनके बीच में नो का रिलेशन है ना, नो पैरेट इज कैमल। जब पैरेट इसके अंदर ही नहीं आ सकता तो इसके साथ कैसे रिलेशन बनाएगा, तो ये तो हो जाएगा ट्रू। आगे बोला नो पैरेट इज लॉइन। अब यहाँ पे देखो पैरेट का लॉइन के साथ डायरेक्ट रिलेशन नहीं दे रखा, ठीक है, और लॉइन इसके अंदर भी नहीं है, तो जो मैं बोल सकता हूँ कि ये ट्रू होगा। पैरेट के साथ इसका डायरेक्ट रिलेशन नहीं दे रखा, हो सकता है वो ऐसे बना देता डायग्राम, तब तब क्या करते, तो ये वाला क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। तो इसमें जो राइट आंसर होगा only conclusion one and second follow, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्लियर है? उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ समझ आ रही होगी। जिनको भी ये डाउट था इस सेशन में ज़रूर देखिएगा, आपको सिलोग के डाउट खत्म होते जाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, some cards are post card, some card are envelope, सब ऑल इनवेलप आर कॉपीज। क्या दे रखा है, some cards are post card, ठीक है, सम कार्ड्स आर इनवेलप, ठीक है, आगे बोलो ऑल इनवेलप आर कॉपीज, तो इसको मैं C O P I E S लिख लेता हूँ, ठीक है। चलिए जी, देखिए अब इनके कंक्लूजन ठीक है कि गलत है। सम कॉपीज आर इनवेलप बिल्कुल सही, बाहर से अंदर की तरफ सम वाला बिल्कुल ट्रू। आगे बोला some post card are copies, post card post card यहाँ पे है, कॉपीज यहाँ पे, इनके बीच में डायरेक्ट रिलेशन है नहीं, तो ये हो जाएगा फॉल्स, यानी कि कंक्लूजन, यानी कि यहाँ पे सिर्फ एक ही कंक्लूजन फॉलो करता है और वो कौन सा है, only first, conclusion one only follow. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्लियर है? उम्मीद करता हूँ आपको ये वाली चीज भी समझ आई होगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आगे बोला है all dancer are talented, some girls are dancer. चलिए जी देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले बोला है ऑल डांसर आर टैलेंटेड, Some girls are dancer, यहाँ पे आ जाएगी सम गर्ल्स, ठीक है। अब बोले सम गर्ल्स आर टैलेंटेड, देखो जी दिख रहा है आपको सम गर्ल्स आर टैलेंटेड, बिल्कुल सही सर, यहाँ पे कुछ गर्ल्स टैलेंटेड तो दिख रही हैं, तो ये तो हो जाएगा ट्रू। आगे बोला ऑल टैलेंटेड आर गर्ल्स, दिख रहा है क्या ऑल टैलेंटेड, अभी हमने सम बोला तो ऑल कैसे बोलेंगे, ये तो हो जाएगा फॉल्स। आगे बोले all girls are talented, all girls are talented, ये भी फिर से भी बात पूछ ली, कान को सीधा नहीं पकड़ रहा उल्टा करके पूछ रहा है, कान को उल्टा पकड़ रहा है। तो अगर आप देखो तो यहाँ पे भी सिर्फ एक ही कंक्लूजन ट्रू हुआ, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये कंसेप्ट समझ आ रहा होगा, धीरे धीरे आपकी अंडरस्टैंडिंग बन रही होगी, क्योंकि सिलॉग ऐसा चैप्टर है ना कि अगर आपको इसमें अंडरस्टैंडिंग हो गई तो आप इसको कभी भी गलत नहीं करोगे। लेकिन अगर आपने इसमें थोड़ा सा भी अपना ज़्यादा एक्स्ट्रा दिमाग लगा लिया कि अगर ऐसे नहीं होता वैसे होता, अगर वैसे करता, तब ये आपका हंड्रेड परसेंट गलत करने वाला है। जो चीज़ सामने दिख रही है बस उसी को देख के चलते जाइए, ये कभी भी गलत नहीं होगा। चलिए जी, चलिए जी, ये वाला क्वेश्चन मैं देके जा रहा हूँ होमवर्क, ठीक है। ऑल कंप्यूटर आर लैपटॉप, ये देके जा रहा हूँ मैं आपके लिए होमवर्क। ऐसा क्यों? क्योंकि अच्छा क्वेश्चन है, पॉजिटिव स्टेटमेंट भी है, नेगेटिव स्टेटमेंट भी है, तो जो बच्चा सीख रहा है उसके लिए अच्छा है कि यहाँ से दोनों कंक्लूजन चेक हो जाएंगे, पॉजिटिव कैसे चेक करना है, नेगेटिव कैसे चेक करना है। चलिए जी, इस क्वेश्चन को करते हैं, चलिए करते हैं। क्या बोला, no bank is an office, कोई भी बैंक का रिलेशन ऑफिस के साथ नहीं है, यहाँ पे कोई भी बैंक ऑफिस के साथ नहीं है। आगे बोले ऑल ऑफिस आर स्टॉल, सारे के सारे ऑफिस क्या हैं, स्टॉल हैं, ठीक है। चलिए जी, अब बोला नो बैंक इज स्टॉल, ठीक है, बैंक का सिर्फ रिलेशन ऑफिस के साथ नहीं था, स्टॉल के साथ तो था। यहाँ पे देखो बैंक ऑफिस के अंदर नहीं जा सकता, स्टॉल के साथ हो सकता है जा भी सके, तो ये वाला तो मैं बोल दूंगा फॉल्स है। आगे बोला नो स्टॉल इज बैंक, वही चीज फिर से पूछ ली, तो ये भी क्या हो गया, फॉल्स हो गया। आगे बोला some stall are office, some stall are office, बाहर से अंदर की तरफ बिल्कुल true. All the stall are office बिल्कुल फॉल्स, यानी कि यहाँ पे option number three conclusion three follow होगा। उम्मीद कर रहा हूँ आपको चीज़ समझ आ रही होगी, कंसेप्ट बिल्ड हो रहा होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, नेक्स्ट बोला है all rug are blanket, all rugs are blanket, ठीक है। ऑल ब्लैंकेट आर पिल्लो, देखिए जी कैसा बन रहा है। सम ब्लैंकेट आर फ्रेम्स, ठीक है, सम ब्लैंकेट आर फ्रेम्स। चलिए जी, अब क्या बोला हुआ है, ऑल पिल्लोज आर रग। अगर मैंने बोला था यहाँ से हम सिर्फ सम वाली कंडीशन देख सकते हैं, ऑल वाली नहीं, तो ये तो हो जाएगा फॉल्स। आगे बोला some pillows are rugs, some pillow are rugs, अभी देखा बिल्कुल सही, सम वाला तो हम ट्रू करेंगे ही करेंगे, ठीक है। All rugs are frame, all rug और फ्रेम में कोई रिलेशन दिख रहा है आपको? देखो जी रग कहाँ पे, फ्रेम कहाँ पे, ये वाला रग का सर्कल है, ये वाला फ्रेम का सर्कल है, इनके बीच में डायरेक्ट रिलेशन तो है नहीं, मतलब ये वाला हो जाएगा फॉल्स। यहाँ पे सिर्फ ओनली कंक्लूजन कौन सा फॉलो किया है, सेकंड वाला। तो अगर आप देखो तो ऑप्शन नंबर वन आपका क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। Only conclusion second follow, second वाला ही क्या आपका क्या किया, फॉलो किया। चलिए जी, उम्मीद कर रहा हूँ आपको चीज़ें समझ आ रही होंगी, कंसेप्ट बन रहा होगा। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, some potato are onion, some onion are tomato. Easy question है, बनाते हैं। सम पोटैटो आर ऑनियंस और सम ऑनियन आर टोमेटो। अब बोला है सम टोमेटो आर पोटैटो। चलिए मैं इसको कलर चेंज करता हूँ, आप भी देखिएगा। इसमें एक और चीज़ बताऊंगा, some tomato are potato, tomato और पोटैटो के बीच में डायरेक्ट रिलेशन नहीं बोलूंगा, वी कांट से दैट. आगे बोले नो टोमेटो इज पोटैटो. अभी देखा हमने सारे के सारे पॉजिटिव स्टेटमेंट है, तो नेगेटिव कंक्लूजन तो ऑटोमेटिक ही फॉल्स हो जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज आती है जो आपको सीखनी है, ठीक है, कौन सी चीज, जब भी आपके पास सम और नो वाली कंडीशन आ जाती है, सम और नो वाली कंडीशन आ जाती है, जैसे यहाँ पे लिखा है सम ए आर बी और नो ए आर बी, और दोनों स्टेटमेंट क्या हो जाती है, फॉल्स हो जाती हैं, तो उस केस में आपका आंसर आता है आइदर। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो कौन सा आएगा, आइदर कंक्लूजन वन और कंक्लूजन थ्री टू फॉलोज, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, आइदर वाली कंक्लूजन लगती है, या तो पहला होगा या फिर सेकंड होगा। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हमें डायरेक्ट रिलेशन दिया नहीं होता और क्वेश्चन पूछ लिया होता। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, आइदर कंक्लूजन वन और सेकंड फॉलो। तो उम्मीद करता हूँ आइदर वाला अगर कंसेप्ट अगर आपको समझ आया, अगर क्वेश्चन देखने को मिलता है तो आप इसको सेकंड में उड़ा दोगे। जी जी, देखते हैं कितने क्वेश्चन बचे हैं हमारे पास। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन है तो कर लेते हैं इसको भी। क्या बोला है, सम बटर आर हनी. तो मेरे पास क्या दे रखा है, some butter are honey, some honey are bread, ठीक है जी, सम हनी आर ब्रेड. अब बोला सम, हाँ, अच्छा, all bread are jam, all bread are jam, ठीक है जी। आगे बोला सम जैम आर हनी, तो यहाँ पे सम जैम आर हनी तो मेरे को बिल्कुल दिख रहे हैं, true. All honey are butter, all honey और बटर तो नहीं दिख रहा, ये तो हो जाएगा false. Some jams are butter, some jam are butter भी नहीं दिख रहा, बटर यहाँ पे जैम यहाँ पे, ये भी हो जाएगा फॉल्स। तो यहाँ पे सिर्फ ओनली कंक्लूजन वन फॉलो होगा। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर। क्लियर है। तो उम्मीद करता हूँ जिन भी बच्चों को दिक्कत आ रही थी सिलॉग के चैप्टर में, उनको आज ये कंसेप्ट समझ आया होगा और उनके कंसेप्ट बने होंगे, उनको आज के बाद कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी, ठीक है। तो ये था लास्ट क्वेश्चन आज हमारा सिलॉग का। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए थैंक यू. अगर आप चाहते हैं कोई और टॉपिक सीखना तो मुझे ज़रूर बताइए, आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट छोड़ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।